नमस्ते पढ़ाओं मैंकी साइड लेलियातू यह कोई वीडियू वाइरेल वरा है मेरे शूट का तो सबसे पहले तो सिमापरार्ति हूं मैं जिनको भी बुरा लगा है बट यह बुरा लगने माली बात इसलिए नहीं है क्योंकि हम लोगों ने तो खोदी मैं मंदिर के मिक के प्रवेश में हमारी फिली में एडाय लग है कि जूता खोल के उपर चड़ो और वो सारी चीज है मैंने दूसरे इंगल से कोई फोटो लेकर या वीडियो लेकर उसको पोस्ट किया है जबकि हम लोगों ने दो लोग गेट खीचने के लिए मंदिर के अंदर से रखा थरसी जान के तो और हमारा दे वो नहीं है हमारा दे मैं उस दे से आता हूं यहां सुटिंग करने मुंबई छोड़के इतने सारे परदूसर का खर्चा कराने मैं अपने यूपी के लोगों के लिए आता हूं कि कम से कम हमारे तरफ से जितना रोजगार मिल सके यूपी के लोगों तो हमारी कोशिस यह है और उषको गलत जो भी लोग उसको गलत तरीके से ले रहे हैं फिले ज आप ऐसा मत लेज़ें। कि आस्था हमें समझ में आती है और आस्था का गरिमा क्या है हम कोई नदान नहीं और हम कोई इतने भी ठीक है हम पढ़े लिखे नहीं लेकि समाज की आइना को जानते हैं कि समाज का मतलब क्या होता है भगवान का मतलब क्या होता है तो ऐसा नहीं है वो एक सिनेमा का सीन है कि हम गेट के अंदर आ रहा है तो उसको खीचने वाले हैं शरिफ मैंने एक्षन किया है वो एक रोल है वो एक एक्षन है शरिफ ऐसा नहीं कि आस्था को ठेस पहुचाने के लिए हमने ऐसा किया है और हमने सिनेमा में बकायदे चीजों को दिखाया है कि नहीं आस्था का मतलब क्या होता है तो आप जब सिनेमा देखें कि तब समझ में आगा कि हा मैंने क्या किया है उसमें प्लेज आप लोग ऐसा चीजों को बढ़ावा ना दे हम एक रोजगार के तहट यहां सोटिंग करने आते हैं कि कम से कम हमारे कुछ नहीं है कि हमें आस्ता समझ में नहीं आती है हमें समझ में आती है आस्ता भगवान का मतलब भी पता है हमें तो प्लेज गलत एंगल से किसी वीडियो को आप वाइरल मत करिए आप पूरा एंगल लगाएंगे तब आपको समझ में आएगा अप अंदर होते तो साथ सम भावन ना दे और जितना अस्था आप समझते हैं उतना अस्था हमें भी समझ में आती है भगवान का मतलब हमें भी समझ में आता है तो प्लेट्स थैंक्यू समच जितने भी लोग मुझे प्यार करते हैं लबी